Hello friends, find it here की एक नई वीडियो में आपका दोबारा स्वागत है। और आज बात करने वाले हैं भारत स्टेज इमिशन स्टैंडर्ड यानी बी एस के बारे में। भारत स्टेज है क्या, इसमें कौन कौन सी स्टेजेस आती हैं, Bharat stage one, B S four two, B S three, B S five, B S six, ये सब के बारे में डिटेल बात करेंगे। और ये भी जानेंगे जैसे जैसे भारत स्टेज यानी बी एस चेंज होते रहते हैं वैसे वैसे गाड़ियों के नॉर्म्स में क्या क्या चेंजेस आते हैं, क्या क्या फ़र्क आते हैं और वो कैसे आपको पता चलेगा क्या चीज़ें क्या कैसे चेंज है। साथ ही साथ ये भी बात करेंगे क्या बी एस फोर जो कि दो हज़ार पंद्रह में आने वाला था वो सत्रह में क्यों आया, इतना ड्रास्टिक चेंज क्यों हुआ। और साथ ही साथ ये भी बात करेंगे, आपने देखा होगा आजकल बी एस सिक्स गाड़ियां आनी शुरू हो गई है लेकिन बी एस फाइव नहीं आया, ऐसा क्यों हुआ, इसके बारे में भी डिटेल बात कर लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज भारत स्टेज के बारे में यानी बी एस सिक्स के नाम से हम जिसे जानते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप मैं रिक्वेस्ट करूंगा आपसे कि आप प्लीज़ अगर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें। अब मैं यहाँ पर फेसबुक और इंस्टाग्राम हैंडल आपको दोनों प्रोवाइड कर रहा हूँ ताकि आप उसको फॉलो करके न्यू अपडेट्स लेते रहें और साथ ही साथ आपको यूजफुल जानकारी मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं फाइंड it here की ये नई वीडियो में। वीडियो शुरू कर लेते हैं गाइस। वीडियो शुरू करने पे मैं आपको सबसे पहले ये बता दूं कि चाहे आपकी गाड़ी टू व्हीलर हो, फोर व्हीलर हो, थ्री व्हीलर हो, चाहे कोई भी व्हीकल हो, आपका गाड़ी से इमिशन होता है जो कि आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। साइलेंसर से कुछ एग्जॉस्ट गैसेस निकलती हैं जो कि जिसको आप धुआं या फिर एक pollution के नाम से भी जानते हैं कि गाड़ी pollution कर रही है, इमिशन कर रही है, जिसको आप उसके नाम से भी जानते हैं। अब फ्रेंड्स ऐसा होता है कि कुछ गाड़ियों से ये एग्जॉस्ट गैसेस ज़्यादा निकलती हैं, कुछ कम निकलती हैं, तो वो तो है ही, लेकिन ऐसा नहीं है कि कोई गाड़ी से धुआं या गैसेस नहीं निकलेंगी। हर गाड़ी से कुछ ना कुछ कम या ज़्यादा अमाउंट में गैसेस जरूर निकलेंगी। अब जब आपकी गाड़ी एक परफॉर्मेंस प्रोड्यूस करती है, मतलब आपके जो सिलेंडर हैं वो वर्क करने शुरू हो जाते हैं गाड़ी के अंदर, पिस्टन सिलेंडर, मान लीजिए इंजन वर्क कर रहा है, तो ऐसी सिचुएशन में ये गैसेस निकलती हैं और तब गाड़ी को पावर मिलती है और गाड़ी आगे बढ़ती है और आपके एग्जॉस्ट पाइप से ये गैसेस निकलती हैं। तो गाइस ऐसी सिचुएशन में क्या होता है, जब हमारी गाड़ी चलती है तो जो एग्जॉस्ट गैसेस, एग्जॉस्ट से जो गैसेस निकलती हैं वो काफ़ी हार्मफुल होती हैं और इस सिचुएशन में वो हमारे मतलब एनवायरनमेंट को तो पॉल्यूट करती ही करती हैं, साथ ही वो ह्यूमन बीइंग के लिए भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा पॉल्यूट करती हैं और ख़तरनाक साबित हो सकती हैं। अब इस सब को रेगुलेट करने के लिए यहाँ पर एक मिनिस्ट्री बनाई गई है जो कि है ministry of environment forest and climate changes. ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर आती है। तो इनके अंदर में सेंट्रल pollution कंट्रोल बोर्ड आता है और वही डिसाइड करता है कि अब कौन सा नॉर्म चेंज होगा, कौन से नॉर्म्स के अंदर क्या होगा, क्या क्या चेंजेस होंगे और कौन सा नॉर्म अप्लाई होगा, यानी कि सारी ये चीज़ें इंप्लीमेंट करती है ये वाली आपकी मिनिस्ट्री। अब गाइस इसमें क्या होता है कि जो कैटलिटिक कन्वर्टर होता है, कैटलिटिक कन्वर्टर बेसिकली होता क्या है, जो हमारी हार्मफुल गैसेस निकलती हैं गाड़ियों से, एग्जॉस्ट पाइप जो होता है जहाँ से हमारा धुआं निकलता है उसके बीच में कहीं लगा रहता है, और इस सिचुएशन में क्या होता है, जो हार्मफुल गैसेस को वो बहुत ज़्यादा कन्वर्ट करके, मतलब एक अगर आप मान लीजिए कि सौ परसेंट हार्मफुल गैसेस है तो वो कर देगा उसको ट्वेंटी परसेंट। ये कैटलिटिक कन्वर्टर का काम होता है। इस पर भी मैं जल्दी आपके लिए वीडियो बनाने वाला हूँ कि कैटलिटिक कन्वर्टर होता क्या है, वर्क कैसे करता है, वो भी जल्दी वीडियो आने वाली है, तो उसके लिए भी आप तैयार रहिएगा देखने के लिए। तो यहाँ पर आपको पता चल गया होगा कि कैटलिटिक कन्वर्टर कैसे यूज़ होता है, मतलब आप कैसे इसको यूज़ कर रहे हैं और क्यों यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे जब कैटलिटिक कन्वर्टर उसको कन्वर्ट कर देता है गैसेस को, तो हार्मफुल गैस का जो परसेंटेज है वो थोड़ा कम हो जाता है। और ये मिनिस्ट्री का नॉर्म के अंदर आ जाता है कि यहाँ पे कैटलिटिक कन्वर्टर सारी गाड़ियों में लगा होना कंपलसरी है। तो ये सब समझ में आने के बाद आप सीधे चलते हैं भारत स्टेज में, यानी बी एस के नॉर्म्स के ऊपर क्या क्या भारत में क्या क्या हो रहा है, क्या क्या हुआ, कैसे स्टार्ट हुआ, और ये हमने रेगुलेशन मतलब ये जो हमने बी एस सिक्स चीज़ें हैं ये कहाँ से अपनाई हैं उसके बारे में भी बात अब कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले ये जान लेते हैं कि जो बी एस वर्ड है हमने ये कब से अपनी आ, india में ये शुरू किया। बेसिकली ये हमने टू थाउजेंड में शुरू किया, B S one, B S two, B S three. और ये जो हमने वर्ड है वो लिया हमने इसे यूरोप से, क्योंकि यूरोप में क्या होता है, यूरो चलता है। जैसे कि वहाँ पे Euro one, Euro three, Euro two ऐसे करके नॉर्म्स चलते हैं, वैसे ही यहाँ पे हमने B S one, B S two, B S three करके नॉर्म्स चलाए और ये हमने इम्प्लीमेंट किया है सीधे यूरोप से। वहाँ पर भी जो pollution इमिशन कंट्रोल है वो यूरो से चलता है, यूरो वन, यूरो टू। वहीं अगर india की बात करें तो ये चलता है B S one, B S two से। तो ये आपको क्लियर हो गया होगा कि बी एस का मतलब क्या है। भारत स्टेज का मतलब है कि व्हीकल pollution नॉर्म्स के अंदर ये गाड़ी किस नॉर्म्स के अंदर है, बी एस वन के अंदर है, टू के अंदर है, और ये आपको पता चल गया कि ये हमने लिया है यूरोप से। अब गाइस जो सबसे पहले ये स्टार्ट किया गया है ये किया गया है दो हज़ार में, और इसका सबसे पहले स्टैंडर्ड नाम बी एस वन नहीं था गाइस, सबसे पहले इसका स्टैंडर्ड नाम था india टू थाउजेंड, मतलब india टू थाउजेंड करके इसका नाम दिया गया। रेफरेंस लिया गया यूरो वन से, मान लीजिए वहाँ यूरो वन चल रहा है तो यहाँ पर उसको यूरो वन का रेफरेंस दिया गया, जबकि उसका नाम रखा गया india टू थाउजेंड। ये ईयर था टू थाउजेंड आपको पता है, और ये कहाँ कहाँ अप्लाई किया गया, पूरे वर्ल्ड वाइड में अप्लाई, नेशनल वर्ल्ड वाइड में अप्लाई किया, मतलब हमारे india में ये अप्लाई किया गया। इसके बाद आया भारत स्टेज नॉर्म यानी B S two. B S one का मैंने आपको बता दिया, india टू थाउजेंड नाम रखा था उसका, वैसे आप उसको बी एस वन के नाम से जानते हैं, लेकिन जो एक टेक्निकल नाम होता है वो है उसका india टू थाउजेंड। अब आया बी एस टू, जिसका कैटेगरी हमारे पास क्या है, क्या रहा उसमें, उसके बारे में जान लेते हैं। अब जो बी एस टू अप्लाई किया गया वो आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे, B S Bharat stage two के नाम से अप्लाई किया गया, स्टैंडर्ड नाम जो था उसका, और वो रेफरेंस रेफरेंस जो से लिया गया है वो यूरो टू से लिया गया है, जो हम बात कर रहे हैं बार बार यूरोप से। अच्छा ठीक है, उसके बाद ये ईयर कौन से ईयर में अप्लाई हुआ, ये हुआ टू थाउजेंड वन में। और रीजन मैं बता दूं आपको, आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, जो कि Delhi N C R main main city में इसको मेट्रो सिटीज में अप्लाई किया गया, मुंबई, कोलकाता एंड चेन्नई में सबसे पहले ये यहाँ पे अप्लाई किया गया।
उसके बाद जब भारत टू यानी कि बी एस टू आया, उसके बाद जो मैंने बताई आपको सिटीज़ में तो अप्लाई हुआ हुआ, उसके बाद मेजर सिटीज़ में भी अप्लाई हो गया, जैसे बेंगलुरु है, हैदराबाद है, अहमदाबाद है, पुणे है, सूरत, कानपुर, लखनऊ जैसे बड़ी सिटीज़ में भी ये धीरे धीरे अप्लाई होने लगा और वहाँ पे भी बी एस टू आने लग गया, यानी भारत स्टेज टू। अब गाइस क्या हुआ, जब भारत टू यानी बी एस टू लॉन्च किया गया तो दो हज़ार दो में, उसके बाद तीन में उसमें थोड़ी चेंजेस किए गए, उसके बाद दो हज़ार पाँच में सीधे उसके लिए ये सारे नेशनल वर्ल्ड नेशनल वाइड पे मतलब नेशनल वर्ल्ड वाइड पे ये लॉन्च कर दिया गया। लॉन्च कैसे किया गया समझिए आप कि पहले तो ये टू व्हीलर के लिए ही था, तो धीरे धीरे two wheeler, three wheeler and four wheeler के लिए सबके लिए ये लॉन्च कर दिया गया। और ये सब हुआ दो हज़ार पाँच में, और ये भी रेफरेंस था यूरो टू, क्योंकि यहाँ पर चल रहा था बी एस टू। तो अब आ गया गाइस भारत थ्री यानी Bharat stage three B S three, और ये लॉन्च हुआ टू थाउजेंड फाइव में, आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। और ये रेफरेंस था यूरो थ्री के नाम से, जो कि बड़े बड़े जो दिल्ली एन सी आर में तो और बाकी तेरह सिटीज़ में लॉन्च की गई है, जो कि मैंने आपको पहले बताया था, जैसे कि हैदराबाद, अहमदाबाद, पुणे, सूरत, ये सब सिटीज़ इसमें शामिल हैं, जो कि बड़े बड़े सिटीज़ में ये अप्लाई कर दिया गया और कंपलसरी कर दिया गया भारत स्टेज थ्री। अब गाइस क्या हुआ, भारत थ्री यानी बी एस थ्री ये भी सब में अप्लाई कर दिया गया। कब, दो हज़ार दस में, जो कि यूरो थ्री का रेफरेंस था, और ये नेशनल वर्ल्ड वाइड में लॉन्च कर दिया गया, साथ ही साथ तेरह सिटीज़ में। और तेरह सिटीज़ के बाद दो हज़ार दस में ये सारे सिटीज़ में, मेट्रो सिटीज़, छोटी सिटीज़ सब में अप्लाई कर दिया गया, वो भी two wheeler, three wheeler, four wheeler सबके लिए, वो जो कि था भारत स्टेज थ्री। अब हो क्या रहा था, जैसे जैसे हम भारत स्टेज बढ़ाते जा रहे थे, pollution तो पहले बढ़ ही रहा था, इसलिए भारत स्टेज बढ़ा दी जा रही थी। और भारत स्टेज बढ़ाने पे क्या हो रहा था कि धीरे धीरे जो pollution की मात्रा है गाड़ियों की वो कम होने लगी थी, क्योंकि उस टाइम दो हज़ार दस के आसपास आप देख सकते हैं गाड़ियों की क्षमता या गाड़ियों जो रोड पे गाड़ियाँ थी वो बढ़ने लग गई। तो ऐसी सिचुएशन में बी एस फोर लागू कर दिया गया, जो कि यूरो फोर था रेफरेंस। और ऐसी सिचुएशन में दिल्ली और एन सी आर के और तेरह मेजर सिटीज़ में जो मैंने आपको पहले बताई है उसमें सब कुछ जगह ये अप्लाई होने लगा, और ऐसी सिचुएशन में pollution थोड़ा घटने लगा। अब भारत स्टेज फोर की बात कर लेते हैं कि भारत स्टेज फोर जो कि दो हज़ार पंद्रह में लॉन्च होने वाला था, दो हज़ार सत्रह में ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि गाइस ऐसा हो रहा था, हम चल रहे हैं यूरोप के हिसाब से, Euro one, Euro two, Euro three के हिसाब से, वहाँ पे ये नॉर्म अप्लाई कर दिया गया, लेकिन इंडिया में कुछ कारणवश ये अप्लाई नहीं हो पाया, क्योंकि यहाँ पे pollution बढ़ता जा रहा था बढ़ता जा रहा था और हम बहुत पीछे चले गए थे। यानी कि हम चल रहे थे यूरो थ्री, यूरो फोर के अंदर और वहाँ पे लॉन्च हो गया था यूरो सिक्स, यूरो सेवन। तो उस सिचुएशन में हम यहाँ पे भारत हमने फाइव यहाँ पे स्किप कर दिया गवर्नमेंट ने और सीधे ले आए भारत दो हज़ार भारत सिक्स यानी कि बी एस सिक्स, और ये आया टू थाउजेंड ट्वेंटी में, जो कि अप्रैल से मतलब अप्रैल एक से कंपलसरी कर दिया गवर्नमेंट ने कि कंपलसरी ये भारत सिक्स अब गाड़ियां ही चलेंगी, भारत फोर भारत थ्री नहीं चलेंगी। और ऐसी सिचुएशन में क्या हुआ, बहुत लोगों को डिस्काउंट भी मिला। साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं, कोरोना वायरस की वजह से हल्का फुल्का डिले भी हो गया था, लेकिन गवर्नमेंट का ये प्लान बिल्कुल फिटेड रहा, यानी कि बिल्कुल तैयार रहा कि एक अप्रैल दो हज़ार बीस से भारत सिक्स यानी बी एस सिक्स ही गाड़ियाँ चलेंगी रोड पर। अब मैं आपको कुछ डेटा दिखाता हूँ नाइनटीन नाइनटी वन से लेकर टू थाउजेंड ट्वेंटी तक, एक अप्रॉक्स आइडिया आपको दिखाता हूँ कि जैसे जैसे हमने B S one, B S two, B S three launch किया, वैसे वैसे आप pollution की मात्रा देखेंगे कम होती गई है। मतलब हमने B S six, B S two, B S three ऐसे लॉन्च करते गए आगे आगे, और वैसे वैसे pollution की मात्रा कम होती गई है। अब आप चार्ट में, इस चार्ट में देख पा रहे होंगे कि एक तरह रेगुलेटरी pollution लिया गया है जो कि ग्राम ग्राम पर किलोमीटर में है, और दूसरी तरफ आप ईयर देख रहे होंगे nineteen ninety one, ninety six, और साथ ही साथ उसके नीचे आप देख पा रहे होंगे B S one, B S two, B S three, B S four. अब आप यहाँ पर तीन गाड़ियों का देख पा रहे हैं जो कि car light duty motor vehicle है, जो एक है यहाँ पर कार गैसोलीन जो कि गैस से चल रही है, और एक है कमर्शियल व्हीकल। अब आप अगर मैं एग्जांपल लूँ, बी एस वन हमने दो हज़ार में लॉन्च करा जो कि तेरह पॉइंट नाइन सिक्स की इसमें pollution था, एक एवरेज मान लीजिए। उसके बाद जब दो हज़ार एक में बी एस टू लॉन्च हुआ तो सीधे सीधे आप देख सकते हैं, मैं कमर्शियल व्हीकल की बात कर रहा हूँ यहाँ पे, क्योंकि कमर्शियल व्हीकल ज़्यादा pollution कर रहे थे, तो वो ट्वेल्व पॉइंट टू फाइव गिर गया। ऐसे ऐसे करके आप सीधे देख सकते हैं। आज अगर एक ऑटोमेटिक आइडिया लगाएं, मतलब एक एस्टिमेट आइडिया जिसे हम बोलते हैं, तो टू पॉइंट समथिंग से आ गया, मतलब चार डिजिट से टू डिजिट में आ गया। आप देख सकते हैं सभी के लिए वैसे ही है, चाहे वो लाइट मोटर व्हीकल हो, चाहे गैसोलीन व्हीकल हो, चाहे कमर्शियल व्हीकल की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। तो गाइज आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा क्लियरली कि कैसे बी एस लॉन्च हुआ, क्या बी एस है, कहाँ से हमने लिया, भारत स्टेज हम क्यों कह रहे हैं, क्यों हमने स्किप करा बी एस फाइव, और कैसे कैसे हम इसको आगे बढ़ाते गए और बढ़ाते चले जाएंगे यूरोप के हिसाब से, यूरोप से स्टैंडर्ड के हिसाब से जो कि हमने वहां से इंप्लीमेंट किया है अपने देश में यानी india में। तो होप सो गाइस वीडियो समझ में आ गई होगी, पूरा बी एस यानी भारत स्टेज का पूरा चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी। अगर फिर भी कोई आपको डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में मेरे से पूछ सकते हैं, मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपने नहीं किया है। साथ ही साथ आप लिंक भी डिस्क्रिप्शन में देखेंगे बाकी वीडियोस का, अगर आपको उनसे भी डाउट है तो वो भी आप यहाँ पर कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते रहेंगे ऐसी कुछ इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।